दोस्तों, बीपीएससी परीक्षा को लेकर ऑफिशियल वेबसाइट पर बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया गया है और ये नोटिस जो संबंधित admit card से संबंधित है। तो एडमिट कार्ड कैसे download करना है, पूरी प्रक्रिया के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। और इस बार की जो पीटी परीक्षा है बड़े बदलाव के साथ हो रही है, तो क्या-क्या बदलाव हुआ है, सेफ स्कोर कितना क्या रहेगा, सभी चीज़ों को लेकर क्लियर करने वाले हैं। ये दोस्तों बीपीएससी का ऑफिशियल साइट है और यहाँ पर आप देखिएगा तो आज ही के डेट में महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया गया है। तो चलिए सबसे पहले तो इस नोटिस को download करते हैं। और आप ये जानना चाह रहे होंगे कि मेरा admit card आएगा या नहीं, तो सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करने वाले, किस किस छात्र का admit card जारी नहीं किया जाएगा, किसका किसका जारी किया जाएगा। तो पहले तो आप इस नोटिस को देखिए जो कि ऑफिशियल नोटिस है। और यहाँ पर आप देखिएगा बिहार लोक सेवा आयोग आवश्यक सूचना, और यह जो संबंधित है अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा से, और ये जो परीक्षा होने वाली है रविवार को, डेट यहाँ पर है 12 फरवरी 2023। तो बीपीएससी की ओर से कैलेंडर जारी करके पहले इस डेट के बारे में बताया गया था और यहाँ पर अब admit card को लेकर है, तो admit card से रिलेटेड भी ऑफिशियल साइट पर नोटिस जारी कर दिया गया है। अब आपके पास लगभग 20 दिनों का समय बचा हुआ है, अगर आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन होने वाला है। इस बार की जो परीक्षा है सबसे खास बात यह है कि इस बार निगेटिव मार्किंग लागू किया गया है। बीपीएससी में इससे पहले निगेटिव मार्किंग नहीं था, 150 क्वेश्चन इस बार भी पूछा जाएगा और इस बार क्या है कि one by four negative marking है। और निगेटिव मार्किंग में आप चाहिएगा कि बहुत ज़्यादा यानी डेढ़ सौ का डेढ़ सौ अटैम्प्ट करें तो आपके लिए दिक्कत यहाँ पर होगा, अगर बहुत ज़्यादा निगेटिव फिर कर लीजिएगा तो माइनस मार्किंग भी है। अब आप ये जानना चाह रहे होंगे कि सेफ स्कोर कितना क्या रहेगा, तो प्रैक्टिस सेट में दोस्तों अगर आपका लगभग 100 क्वेश्चन सही हो रहा है तो बिल्कुल आप सेफ के अंदर है, और बाकी कट ऑफ ये सब तो परीक्षा होने के बाद ही क्लियर पता चलेगा। यहाँ पर आप देखिएगा तो 12 फरवरी 2023 को एकल बैठक में यानी एक शिफ्ट में ही परीक्षा ली जाएगी और परीक्षा का जो शेड्यूल है 12 बजे से लेकर के 2 बजे के बीच में 2 घंटा की ये परीक्षा है। इस परीक्षा में टोटल आपको 150 क्वेश्चन बनाना है। परीक्षा जो है ऑफलाइन ओएमआर सीट पर ली जाएगी। और आप ये जानना चाह रहे होंगे कि इसका सेंटर कहाँ दिया जाएगा, तो सेंटर दोस्तों जितने भी बॉयज़ कैंडिडेट है इसमें से मैक्सिमम कैंडिडेट का सेंटर जो है होम इसमें नहीं मिलने वाला है। बाकी जितने गर्ल्स कैंडिडेट है और दिव्यांग अभ्यर्थियों का सेंटर होम दिया जाएगा, यानी आप जिस जिला से उसी जिला में आपका सेंटर होने वाला है। बाकी बॉयज़ का रेंडमली सेंटर दिया जाएगा, जिस तरह सड़सठ bpsc pt में था। अब किसी का 100 किलोमीटर, किसी का 200, किसी का 300 किलोमीटर दूर भी सेंटर जा सकता है। इसके बाद देखिएगा तो बिहार के राज्य के 38 जिलों में टोटल 805 परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जानी है और उक्त परीक्षा ई प्रवेश पत्र, ई admit card आयोग के वेबसाइट पर 28 जनवरी 2023 को अपलोड कर दिया जाएगा और अभ्यर्थी प्रवेश पर download करने हेतु अंतिम समय का इंतजार नहीं करेंगे। ये इसलिए कहा गया है कि हो सकता है कि मान लीजिए आप सहीएगा कि जिस दिन परीक्षा उसी दिन download करें और फिर वेबसाइट काम ही नहीं करेगा तो फिर आप download नहीं कर पाइएगा, बाद में आप बीपीएससी को जिम्मेदार दीजिएगा। इसलिए इस नोटिस में कह दिया गया है कि आप समय से अपना admit card download करके प्रिंट करके रख लीजिए।
एडमिट कार्ड जो है बीपीएससी का ऑफिशियल साइट अथवा यहाँ पर ऑनलाइन बीपीएससी ये पोर्टल जो है ऑनलाइन फॉर्म फिलअप का है, तो इस पर आपको लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बाय पोस्ट से किसी का एडमिट कार्ड नहीं भेजा जाएगा। यहाँ पर आप परीक्षा नियंत्रक का सिग्नेचर सारा कुछ देख सकते हैं। ये तो हो गया दोस्तों एक नोटिस। एक नोटिस और आपको यहाँ से देखना है जो कि बीपीएससी के साइट पर है, और यहाँ पर ये जो है अड़सठ bpsc pt परीक्षा से ही संबंधित है। तो यहाँ पर बीपीएससी की ओर से क्या हुआ है कि यहाँ पर आप देखिएगा तो 700 प्लस कैंडिडेट का यहाँ पर लिस्ट जारी किया गया। इस लिस्ट में आप अपना नाम जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा। अब इस लिस्ट में अपना नाम देख लेना, अगर इस लिस्ट में आपका नाम है तो आपका एडमिट कार्ड नहीं आने वाला है, ये हर बार होता है। तो यहाँ पर बीपीएससी का फॉर्म भरने के लिए मिनिमम एज का जो कंडीशन है 20 साल है। अगर आप 20 साल आप कंप्लीट कर लिए हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। अधिकतम उम्र का कंडीशन 37 साल है। तो कुछ ऐसे अभ्यर्थी है जिसका एज 20 साल से कम था, उसको यहाँ पर 1 अगस्त 2022 कट ऑफ डेट रखा गया था। तो 1 अगस्त 2022 को मिनिमम एज जो होना चाहिए 20 साल होना चाहिए। अधिकतम की बात करें जनरल कैटेगरी के लिए 37 साल, जनरल फीमेल में 40 साल, बीसी बीसी में 40 साल, एस सी एस टी में 42 साल। और अगर कोई जॉब में है तो उसको उम्र में छूट भी दिया जाता है। तो यहाँ पर देखिएगा दो कैंडिडेट मिनिमम एज के कारण से छठे हैं। इसके बाद यहाँ पर अधिकतम उम्र का ही दिया। रजिस्ट्रेशन नंबर, अपना नाम, कैटेगरी, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से अपना मिला लीजिए, जो कि ऑफिशियल साइट पर जारी किया गया। और 1 अगस्त 2022 के अनुसार अधिकतम उम्र जो है यहाँ पर 37 साल क्रॉस कर गया है, इस कारण से इसे डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। अगर इस पर आपको कुछ भी आपत्ति, आपको लग रहा है कि यहाँ पर गलत किया गया है, यानी हम यहाँ पर क्वालिफाई के अंदर है, डिस्क्वालीफाई कैटेगरी में नहीं है ओवर एज के कारण से, तो आप इसके लिए ऑब्जेक्शन भी कर सकते हैं। तो ऑब्जेक्शन के बारे में बीपीएससी की ओर से बताया गया है। तो यहाँ पर आप उसी डेट में ये जो नोटिस डाउनलोड कीजिएगा, तो इस नोटिस में यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर देखिएगा तो कहा गया है इस ईमेल आईडी पर साक्ष्य के साथ, साक्ष्य में यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ ये सब प्रमाण देना है, तो भेज सकते हैं। और इस पर 27 जनवरी तक आवेदन भेज सकते हैं। और फिर 28 तारीख को एडमिट कार्ड जारी होना है, तो 28 तारीख को अगर कोई इस लिस्ट में एक दो मान लीजिए कैंडिडेट सही पाया जाता है तो उसका भी एडमिट कार्ड यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा। तो ये तो हो गया दोस्तों। अब बात करते हैं यहाँ पर बीपीएससी परीक्षा में आप देखिएगा तो इस बार बड़ा बदलाव हुआ है, और बड़ा बदलाव में तो पहला चीज़ यही है, सबसे पहला चीज़ ये है दोस्तों कि निगेटिव मार्किंग लागू किया गया है। तो निगेटिव मार्किंग के बारे में देखिएगा तो one by four negative marking है, यानी और यहाँ पर एक क्वेश्चन अगर आप सही करते हैं तो एक मार्क्स मिलेगा, अगर क्वेश्चन गलत हो जाता है तो वन बाय फोर यानी जीरो पॉइंट टू फाइव अंक काटा जाएगा। तो निगेटिव के अकॉर्डिंग सारा कुछ आप अभी से प्रैक्टिस सेट जरूर दे दीजिएगा, जिससे आप कम से कम चार पाँच दे दीजिएगा, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, कौन सा को छोड़ना है। पहले जैसा नहीं रहा है कि आप डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ सभी को अटैम्प्ट करना है। और ये सबसे खास बात यह है कि ये ऑप्शन इस बार लागू ही है, ये ऑप्शन को नहीं हटाया गया। ये ऑप्शन इस तरह से रहेगा जिस तरह सड़सठवीं में था, उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो ये ऑप्शन के बावजूद यहाँ पर निगेटिव मार्किंग है, तो इस बार कड़ा कंपटीशन रहने वाला है। सीटों की संख्या भी बहुत कम है।
सीटों की संख्या के बारे में देखिएगा तो बीपीएससी में इतना कम सीट नहीं के बराबर रहता था, सड़सठवीं में भी अच्छा खासा था और इतना सीट पैंसठवीं में था, फिर छियासठवीं में भी ठीक ठाक ही सीट था। इस बार अड़सठवीं में सीट बहुत कम है और इसमें रूल ये है कि वैकेंसी का दस गुना रिजल्ट दिया जाता है, लेकिन हर बार बारह से तेरह गुना रिजल्ट दिया जाता है। तो इस बार देखिए कितना रिजल्ट दिया जाता है, पंद्रह गुना तक भी दिया जा सकता है क्योंकि सीट कम है, जिससे ज़्यादातर कैंडिडेट पास हो पाए, कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई ना जाए। तो यहाँ से आप लोगों को सारा कुछ क्लियर हो गया। और अगर आप admit card download करना चाहते हैं तो इसके बारे में आप जानना चाहते हैं कि एडमिट कार्ड कैसे download होगा, तो ये दोस्तों बीपीएससी का ऑफिशियल साइट है। ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर लेफ्ट सेक्शन में आपको अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिखेगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको बीपीएससी का एक नया वेबसाइट ऑनलाइन एप्लीकेशन का पोर्टल ओपन होगा और इसी वेबसाइट के माध्यम से एडमिट कार्ड, फॉर्म फिलअप सारा कुछ प्रक्रिया आप कर सकते हैं। यहाँ पर ओपन होने के बाद सबसे पहला आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा और बीपीएससी में जो भी भर्ती आई है, मेंस का भी बीपीएससी में फॉर्म भरना पड़ता है, तो नीचे में आपको दिखेगा, जैसे अभी दो चार भर्ती के बारे में है। टोटल यहाँ पर अभी बाईस तरह की भर्ती का फॉर्म फिलअप हो रहा है। इसमें से कुछ ऐसे भी है जिसका मेंस का फॉर्म फिलअप करना है। बीपीएससी में क्या होता है कि सबसे पहले आप pt के लिए फॉर्म भरिएगा, इसके बाद फिर मेंस के लिए भी फॉर्म भरना पड़ता है, जो भी कैंडिडेट pt पास करते हैं। तो यहाँ पर इसी पोर्टल के माध्यम से यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन और जो नई भर्ती आई उन सभी का फॉर्म फिलअप होता है। और अगर आप अभी जो pt परीक्षा के लिए अड़सठवीं के लिए फॉर्म फिलअप किया तो उसमें आपको यूज़र नेम पासवर्ड मिला है। यूज़र नेम पासवर्ड अपना दीजिएगा, कैप्चा दीजिएगा, लॉगिन कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर डैशबोर्ड आपका दिखेगा। डैशबोर्ड में आपका नाम, father's name, category, date of birth सारा डिटेल्स दिखेगा और वहीं पर आपको एडमिट कार्ड का ऑप्शन आएगा। एडमिट कार्ड का ऑप्शन राइट सेक्शन में यहाँ पर आपको दिखेगा और लेफ्ट सेक्शन में फॉर्म का प्रिंट ये सब चीज़ें रहता है, तो वहाँ से आप अपना admit card download कर सकते हैं। तो बीपीएससी की ओर से डेट को लेकर क्लियर कर दिया गया है। अट्ठाईस जनवरी 2023 से आप अपना admit card download कर सकते हैं। परीक्षा जो होने वाली है बारह फरवरी 2023 को। और पिछली बार आप देखे होंगे अड़सठ में बहुत कड़ाई के साथ परीक्षा हुआ था, कुछ भी चीज़ें धांधली ये सब चीज़ें देखने को नहीं मिला था। इस बार भी ऐसा ही होगा, पिछली बार के कंपेयर में और कड़ाई से परीक्षा ली जाएगी जिससे जेन्युइन कैंडिडेट का सिलेक्शन हो पाए। तो यहाँ पर आप लोगों को एडमिट कार्ड कैसे download करना है, कैसे परीक्षा होगी, सारा कुछ आप लोगों को क्लियर हो गया।